इस वीडियो में हम बात करेंगे के एक साधक का जीवन कैसा होता है? कुछ जैसे तो बहुत सारी बाते हैं जो एक साधक के लिए जरूरी है परन्तु मैं एक नॉर्मल साधक, एक ग्रस साधक, एक जीवन जीवन यापन करने वाला साधक और साथ में जो है अपनी अपलिफ्टमेंट के लिए, अपने उत्थान के लिए, साधना तीन तरह से होती है मैं नवार्ण मंत्र की स्टार्टिंग में भी ये बात की थी कि अक्सर तीन तरह के प्रश्ण आते हैं एक है कि मैं कुछ करना चाहता हूँ, जो की मुझे प्राप्त हो जाए साथ-साथ मेरे जीवन में उत्थान भी हो जाए या फिर कोई ऐसी चीज जो किसी के पास नहीं है, वो मुझे मिल जाए और तीसरी है कि मुझे अपनी अपलिफ्टमेंट करनी है, अपनी स्पिरिच्छल अपलिफ्टमेंट करनी है पहले तो साधक साधक पे मुनस्र करता है उसका जीवन, कोई साधना को जीवन की पद्धती बना लेता है कोई कुछ देर के लिए साधना करता है और फिर अपने back to the pavilion आ जाता है, back to the roots आ जाता है, back to the work आ जाता है कुछ लोग कुछ दिन के लिए साधना करते हैं, कुछ लोग उसको दैनिक साधना बना लेते हैं, कुछ लोग अपनी जीवन में उत्थान के लिए, अपने आत्मे को उत्थान के लिए करते हैं, कोई भौतिक उत्थान के लिए करते हैं, अब इस वीडियो में हम बात करेंगे चाहे भौतिक के लिए है ठीक है चाहे संसारिक के लिए है चाहे आत्मिक के लिए है चाहे धार्मिक के लिए है और चाहे फनेंशिल के लिए है आर्थिक के लिए है जब आप साधना करते हैं तो आपकी रूटीन क्या होनी चाहिए देखे सबसे पहली चीज है नियम जब आप दैनिक साधना करते हैं तो कुछ नियमों से आप छूट जाते हैं क्योंकि दैनिक साधना जब आप उसको अपना हिस्सा बना लेते हैं जीवन का तो बहुत सारी चीज़े हैं जो आप छूट जाते हैं उससे क्योंकि आप आपको अपने बहुत एक जीवन को भी जीना है अपने संसारिक जीवन को भी जीना है गरस्त जीवन को भी जीना है जब आप कोई भी साधना करते हैं साधना करते हुए कुछ नियम सबसे पहली चीज है आपके माइंड की प्रोग्रामेंग आप समझे माइन प्रोग्रामिंग अपने आप में बहुत बड़ा फेनॉमेना है किसी भी तरह की साधना में जाने के लिए क्यों जा रहा हूँ क्या चाहिए अपना लक्षन निर्धारन जिसको शिव संकल्प कहते हैं अब उसके बाद में लक्षन निर्धारन हो गया आपने सोचा कि मुझे अपनी अपलिफ्टमेंट करनी है अगर आपको अपनी अपलिफ्टमेंट करनी है तो नियमबत आपको एक ताइम अपने देखे मन का वर्तुल है समझेए मन का वर्तुल है मन हमेशा चंद्र 27 नक्षत् नक्षत्रों के बाद घूम के वहीं आ जाता है अश्वनी से शुरू होता है वापिस अश्वनी में आ जाता है तो हर नक्षत्र का अपना तत्व है चंद्र जिस नक्षत्र में जाता है उसी प्रकार की vibrations create होती है तो सबसे पहले तो मन को काबू में करना चंद्र से सम्मंदित जो रस हैं उनको समझना ये बहुत जरूरी है यानि वो कब आता है मन काबू में कब आता है नियम बनाना यानि एक time है एक समय है अब suppose अगर आप 27 दिन का अपना चार्ट बनाने कि इस दिन मैं ये बोलता हूँ इस दिन मैं ये बोलता हूँ आप जान लेंगे कि आप घर के लोगों को बोल देंगे कि भाई आज मुझसे दूर रहना आज situation ऐसी डाईगी मैं frustrated हो सकता हूँ मुझे गुछ साह सकता है तो मन को समझना अपने अंदर के तत्व को समझना ये बहुत जरूरी है आप किसी भी साधना में जाएं आप साधना में ना भी जाएं तब भी ये जरूरी है अब नियम जो होता है आपने एक टाइम पे साधना का नियम मना लिया यानि एक टाइम सुभा आपने साधना करनी है या फिर शाण को एक टाइम पर आपको साधना करनी है उस टाइम उस स्थेती में आपका इनर सेल्फ वो धीरे-धीरे डिमांड करने लगएगा और उसी से धीरे-धीरे आप प्रोग्राम्ड हो जाएगी आपके अंदर धीरे धीरे वह उर्जा व्याब्त होनी शुरूर होगी यदि आप नियमवत करेंगे तो परंतो इसका अर्थ ये भी नहीं है कि अगर आप नियमवत नहीं कर पाते हैं धाय-चांस सब कर अपना-पना रोटीन होड़ में काम करता है kis darh है करता है यजि अब नहीं भी कर पाते हैं तो इसका अर्थ का भाव लहीं लाना、 य executing न इसमें आप को ब्रह्म चर भी रखना होता है खांपहन का ध्यान्पर को आक रखना होता हिए आपको उर्जा खी जागरती के लिए आप कुछ कर रहे हैं तो फिर आपको फूड का भिजान रखना होता है आपको अपने वानी विचार व्यभार इन सब का ध्यान रखना होता है जादा चीजों में मत उलजिये चिक हैं इस तरह से होता है यदि आप 21 ग्यारा दिन की साथना कर रह दोता है यदि आज लहसुन ना खाएं ठीक है तामसी घुजन न करें तामसी विचार न लाएं और जो आपने समय चुना है जितनी आपने माला चुनी है उसको आपको लक्षे को पूर्ण करना है कि डैनिक साबना में आप लक्षे पूर्थी वाली स्थेज में नहीं रहते देनिक सादना में आप सिर्फ अपना एक टाइम फिक्स अप कर लेते हैं, चाहे वो प्रणयाम का है, चाहे वो तंत्र का है, चाहे वो किसी भी प्रकार का है, मंत्र का है, या किसी क्रिया का है, कोई भी है, आप एक टाइम फिक्स कर लेते हैं, एक छीज और, साधक जीवन को यज्य की तरह जीता है ये बहुत बड़ा टॉपिक है साधक के लिए जीवन अपने आप में एक यज्य होता है और यज्य जब आप करते हैं तो आप हविश्य देते हैं साधक स्वयम को जोक देता है मैं अक्सर ये कहता हूँ कि साधना ना व्यापारी की है ना भिखारी की है साधना जुवारी की है जो स्वयम को अपने आप में जोक दे उस साधना में उस लक्ष प्राप्ती के लिए या फिर उस अगर जिन्दगी का एक घंटा और रोज का आप अपनी साधना में दे रहे हैं तो फिर कुछ नहीं है उसके आगे वो केवल एक घंटा वो आपकी लाइफ का सिर्फ उसी के लिए समर्कत है अगर आपको 21 दिन दे रहे हैं अपने एक टाइम स्पैन के तो वो टाइम स्पैन जो आप दे रहे हैं या 11 दिन दे रहे हैं वहाँ कोई मैटर नहीं करता आपकी कोई इच्छा आपकी कोई सोच आपकी कोई समझ आपको अपनी उर्जा को हारनेस करना होता है आपको अपनी उर्जा को समझना होता है आपको अपने जीवन को मैंने मैं पहले भी कहता हूँ दुबारा कह रहा हूँ सादक यग्यकी तरह जीवन जीता है